Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं सम्मिलित तकनीकी सेवा परीक्षा यानी combined technical service exam जो कि 2016 की है, उसके विषय में। जिन लोगों ने भी फॉर्म फिल किया होगा उन लोगों ने शायद न्यूज़ देख भी लिया होगा कि उनके एग्ज़ाम जो है जल्द ही कंडक्ट कराए जा सकते हैं। आज के न्यूज़पेपर में ये आया भी है कि आयोग के द्वारा इस एग्ज़ाम को कराने के लिए तेज़ी देखी जा रही है और ये एग्ज़ाम आपका हो सकता है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा यानी यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा अब जो एग्ज़ाम होगा उसमें आपका combined technical service exam होगा। और मैं आप सबको एक बात और बताना चाहूँगी कि इसमें अलग अलग पोस्ट थे, तो आपको ये जानना होगा कि ऐसा नहीं है कि अलग अलग जो पोस्ट हैं उनके एग्ज़ाम अलग अलग डेट पर होंगे। ये एग्ज़ाम एक ही डेट पर ही होंगे क्योंकि इसमें संख्या कम है। आप स्क्रीन पे अपने देख पा रहे होंगे कि आयोग के स्तर पर दस भर्तियाँ लंबित हैं। आपको पता होगा कि सिर्फ आप ही की नहीं, बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज हैं अभी अधूरी ही हैं। इसके साथ ही एक आया हुआ था 2016 में कंप्यूटर के लिए आया था, कंप्यूटर ऑपरेटर की भर्ती, उसके एग्ज़ाम भी हो गए, आंसर की आ गया, वेरिफिकेशन हो गया है, लेकिन उसका कुछ भी फाइनल अभी नहीं आया है, कोई भी फाइनल रिजल्ट नहीं आया है। जिन लोगों ने इसका भी अगर फिल किया होगा तो उसके भी रिज़ल्ट आने की संभावना है, लेकिन अभी भी सोचिए कि 2016 का है, अभी तक उन्होंने क्लियर नहीं किया है। तो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जो प्रक्रिया है आप सबको पता है कि बहुत ही लेट चल रही है, तो उसमें लगभग 10 भर्तियां ऐसी हैं जो कि लंबित हैं। इनमें सम्मिलित तकनीकी सेवा सामान्य चयन भर्ती प्रक्रिया 2016 से अधूरी है, ठीक है। और यह भर्ती दो सौ बानवे रिक्त पदों के लिए शुरू हुई थी, ठीक है। और इसमें कुल बावन हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। देखिए, मैंने आपको बताया था कि इसमें अलग-अलग पद हैं, सबकी सीटें अलग-अलग दी गई हैं और मैक्सिमम बच्चे जिन्होंने हाई स्कूल साइंस स्ट्रीम से रहे हैं, लैब टेक्नीशियन वाले पद के लिए, सहायक लैब टेक्नीशियन की जो पद है उसके लिए फॉर्म फिल किया था। लेकिन आप यहाँ पे देख रहे हैं कि बावन हज़ार से अधिक लोगों ने आवेदन किया था। तो ये जान लीजिए कि जब किया था तब किया था और ये 2016 की बात है, ठीक है। और बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं होगा कि एग्ज़ाम भी है और उसका कोई तैयारी भी नहीं कर रहा था, क्योंकि ये बहुत दिनों से इसके कभी डेट आते थे। सात अगस्त को भी इसका एग्ज़ाम होने वाला था जो कि नहीं हुआ, फिर वो पोस्टपोन हो गया। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि इसके एग्ज़ाम कई बार टले थे, इस वजह से भी लोगों को लगा इसके एग्ज़ाम नहीं होंगे। लेकिन जो लोग इसमें जुड़े हुए हैं या तैयारी कर रहे हैं तो वो अपनी तैयारी अच्छे से करने स्टार्ट कर दें। आपको चैनल के माध्यम से जितने भी ज़रूरी पॉइंट होंगे वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करी जाएंगी। इस पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी जो combined technical service exam के नाम से ही है। अगर आप चाहें तो उसमें कुछ पड़े हुए हैं सब्जेक्ट्स के आपके, आप पढ़ सकते हैं। और आपको पता होगा इसका सिलेबस जो है आपकी हिंदी और रीजनिंग है, आपके ट्रेड से पैंतीस क्वेश्चन आने वाले हैं।
सिलेबस के बारे में सारी डिटेल्स मैंने पहले भी बताई है, ये सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे, यदि आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। और आपकी तैयारी और रिवीजन के लिए वीडियो आपको प्रॉपर प्रोवाइड करे जाएंगे, आप समय निकाल के उसे पढ़ सकते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी होंगे जो कहीं जॉब कर रहे होंगे या प्राइवेट सेक्टर में लगे होंगे, या हो सकता है कहीं अच्छे पद पे हो तो वो तो देंगे नहीं एग्ज़ाम, ठीक है। लेकिन जिनको पता है कि उनके एग्ज़ाम हैं और वो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देख सकते हैं आयोग की साइट से, वो देखना आसान होता है, वहाँ पर कोई भी देख सकता है कि आपने फॉर्म फिल किया था या नहीं किया था। ये सब सारी चीज़ें हैं। तो और एक बात और है कि इसके जो भी एग्ज़ाम जब भी होंगे, ये मान के चलिए उम्मीद है कि फरवरी तक आपके एग्ज़ाम ले लिए जाएंगे, ठीक है। और आपको तीन चार दिन के बाद से प्रॉपर वीडियो प्रोवाइड करी जाएगी इससे संबंधित, तो आप लोग इससे जुड़ सकते हैं और अपने रिवीजन करिए ज़्यादा से ज़्यादा। कुछ सब्जेक्ट कॉमन है, जैसा कि आप सब लोग पहले से ही पढ़ते आए हैं, तो उसको अलग से तो पढ़ना नहीं है, आपके पास नोट्स भी होंगे, उससे रिवीजन भी करते रहिए। और देखिए इसमें जो है बावन हज़ार है, लेकिन अब संख्या बहुत कम होगी, इस वजह से इसके सेंटर सिर्फ लखनऊ में होने के पूरे चांसेस हैं, ठीक है। इसका सेंटर और कहीं नहीं बनेगा, आपका एग्ज़ाम जो है लखनऊ में ही आयोजित कराया जाएगा। क्योंकि कंप्यूटर ऑपरेटर का जो एग्ज़ाम था उसमें भी कैंडिडेट्स बहुत कम थे और एग्ज़ाम भी उसका लखनऊ में ही कंडक्ट कराया गया था। और ये पेपर भी सिंगल शिफ्ट में ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि इसमें इतने बच्चे नहीं हैं कि कई शिफ्ट में एग्ज़ाम हो गया या कई दिन चलेगा, तो सिंगल शिफ्ट होगा और लखनऊ में ही मोस्टली मतलब चांसेस हैं कि वहीं पर एग्ज़ाम हो जाएंगे और अदर सेंटर और कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए ये चीज़ है। और आपने पेपर में देखा होगा, मैं आपको एक चीज़ दिखा भी देती हूँ, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, इसमें थोड़ा सा ब्लर है क्योंकि वो इमेज बहुत छोटी थी और इसको जूम करने पे ऐसा दिख रहा है कि जल्द होगी सम्मिलित तकनीकी सेवा भर्ती की परीक्षा, ठीक है। जो लोग इसको समझ रहे हैं कि ये सही न्यूज़ है तो वो पढ़िए, अगर जिनको लगता है नहीं है तो वो ना भी पढ़ें, ठीक है। देखिए मैंने आप तक न्यूज़ पहुंचा दी है, जो लोग सीरियस हैं वो पढ़ाई शुरू कर दीजिए, और जिनको लगता है कि अभी हो सकता है पोस्टपोन हो या वो वेट करना चाहते हैं कि आएगा जब एग्ज़ाम डेट तब से हम पढ़ेंगे, तो फिर आपके के ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या करते हैं, ठीक है। क्योंकि इसके एग्ज़ाम हो सकते हैं, यदि आप पढ़ेंगे तो आपका नुकसान तो होगा नहीं उसको पढ़ लेने से, ठीक है। तो आपके और भी एग्ज़ाम लगे होंगे तो वो भी आपके हो जाएंगे। किसी ने अगर के वी एस का भरा होगा फॉर्म, जो एल डी सी की पद पे आई थी, सेक्रेटरियल की पद थी, उन सब के भी एग्ज़ाम आपके इसी फरवरी मार्च में होने हैं। तो उसके सब्जेक्ट और इसके सब्जेक्ट बहुत ही टैली करते हैं कुछ पदों के लिए। कुछ जो ट्रेड वाले हैं कैंडिडेट उनके थोड़े से चेंज हो सकते हैं, लेकिन उसमें भी जैसे मैंने भी आपको कुछ दिन पहले कमेंट कुछ आए थे तो मैंने हवलदार के लिए क्या-क्या ट्रेड से संबंधित हो सकता है वो मैंने बताया था, तो उसको आप वहाँ से देख सकते हैं। और हम आपको अलग-अलग वीडियो जो कि ट्रेड वाइज का है और अलग-अलग पोस्ट के लिए वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी। एक-एक पोस्ट की जो ट्रेड से क्वेश्चन आने थर्टी फाइव क्या टॉपिक रह सकती है, क्योंकि जब इसका नोटिफिकेशन आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे है कि जब ये आया था आपका तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को, ठीक है, दो सोचिए कि जब 2016 में इसका फॉर्म आया था, उसके बाद से 2019 में 30 सितंबर 2019 को एक सूचना आई थी जिसके द्वारा आपको क्या किया गया था, सिलेबस प्रोवाइड किया गया था। लेकिन उसके सिलेबस को भी लोगों ने चैलेंज किया था कि सही नहीं है, तो उसके बाद फिर 2022 में जाके आपका सिलेबस फिर से अभी आया है। ठीक है, तो आप इसमें देख सकते हैं आपके ये पूरे सिलेबस जारी किए थे 2019 में। तो उस समय जब ये सिलेबस आया था तो सारा डिटेल भी दिया हुआ था, लेकिन जब दोबारा इसका सिलेबस जारी किया गया है तो उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था। मैं आपको दोबारा वाली भी नोटिस दिखाती हूँ। ये स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, ये आपका आया था 20 अगस्त 2022 को ये नोटिस आई थी। आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ था, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ के विज्ञापन संख्या 23 परीक्षा 2016 द्वारा सम्मिलित तकनीकी सेवा सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के विभिन्न विभागों में रिक्त तकनीकी सेवा के कुल दो सौ बानवे पदों पर चयन हेतु विज्ञापन प्रकाशित कर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए थे। ठीक है, पहले ये पदों की संख्या कम थी, ये बाद में बढ़ा है, तब आपका कितना हो गया है 292, मतलब दो सौ बानवे। आयोग की आवश्यक सूचना दिन संख्या जो दिया गया इतना कि टीसी दिनांक 30 सितंबर, सॉरी यहाँ पे 20 सितंबर, 30 सितंबर आपका जो आपको मैंने अभी इसके पहले नोटिस दिखाई थी, ये 30 सितंबर को आया था, देखा था आपने, ठीक है। 2019 द्वारा अभ्यर्थियों के सूचनार्थ प्रकाशित उक्त विज्ञापन के पाठ्यक्रम को यथावत रखते हुए शासन ने अनुमोदित संशोधन परीक्षा योजना अभ्यर्थियों के सूचनार्थ निम्नवत है। मतलब आपका जब 30 सितंबर को आया था 2019 में, उसको वो सब कुछ सब्जेक्ट आपका निम्नवत है, लेकिन उसकी संख्या को घटा दिया गया। लेकिन जब अब की बार इन्होंने ये जारी किया तो इन्होंने अलग से नहीं दिया, लेकिन ध्यान रखेंगे इसमें निगेटिव मार्किंग है, आपकी वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग होगी। और आप अपने सब्जेक्ट को यहाँ तो देख ही सकते हैं कि सामान्य अध्ययन है आपका, और सामान्य बुद्धि परीक्षण है, और सामान्य जानकारी और ट्रेड के विषय से संबंधित प्रश्न आएँगे। 100 प्रश्न होंगे, 100 नंबर के होंगे, ठीक है। 2 घंटे का आपको वक्त मिलेगा पूरा। तो इस प्रकार से आप अपने सिलेबस को भी देख सकते हैं, पीछे भी मैंने सबको डिस्कस किया ये वीडियो में, और आप लोग सिर्फ अपनी अब तैयारी पे लग जाइए, क्योंकि एग्ज़ाम आपके कभी भी, और मैंने बताया था कि शायद इसकी डेट आपको ना देखने को मिले कि आपका अब डेट आएगा पहले एग्ज़ाम डेट, फिर आपके एडमिट कार्ड जारी होंगे, तो ऐसा नहीं है, आपका डायरेक्ट एडमिट कार्ड के साथ आ जाएगा, कम से कम 10 या 15 दिन पहले आ जाएगा कि आपका एग्ज़ाम इस दिन कराना है, क्योंकि ये बहुत बार पोस्टपोन हुआ है। तो इसकी अलग से संभावना नहीं है कोई डेट आने की कि आपको एक महीने पहले पता चलेगा। तो आप सब लोग अपनी तैयारी में लगिए। और जीके का प्रश्न एक देखिए, बहुत डीप में आपको जाके नहीं पढ़ना है, फैक्चुअल प्रश्न पढ़िए और ऐसे जगह से पढ़िए जो कि रिपीटेड होते हैं। आपको ये सारे मटेरियल मैं खुद प्रोवाइड कराऊंगी, यदि कोई चाहे तो इस पर पढ़ सकता है। और ऐसा नहीं है कि आपको पढ़ना ही है, बाउंडेशन नहीं है, आप चाहे जहाँ से पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, ठीक है। और सामान्य हिंदी के भी मैं आपको सिलेक्टेड क्वेश्चन दूंगी जो कि पूछे जाते हैं, जैसे कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स है, और मैं आपको प्रोवाइड इसलिए भी करा दूंगी वीडियो कि जैसे क्या होता है, आपके पास बुक तो ज़रूर होती है, लेकिन आपको जब उसे खुद से रिवीजन करना होता है तो कर नहीं पाते हैं।
तो आप उस वीडियो को एक से दो बार जब सुनेंगे तो आपको चीज़ें ऑटोमेटिक याद हो जाएँगी, सुनने से चीज़ें याद होती हैं। एग्ज़ाम टाइम में आप ऐसा कर सकते हैं। और ट्रेड के विषय से संबंधित प्रश्न के लिए जैसा मैंने आपको भी बताया है, जितने भी ट्रेड थे इनके हर एक ट्रेड का मैं अलग अलग से वीडियो जैसे उन, उनके में क्या आ सकता है ट्रेड से, वो मैं खुद प्रोवाइड कर दूँगी आपको, ठीक है। और हवलदार का मैंने एक बार अलग से करा था क्योंकि उसके लिए कमेंट्स आए थे, इसलिए मैंने उसको कर दिया था। बाकी जो भी पद बचे हुए हैं उसके लिए मैं आपको अलग से प्रोवाइड करा दूँगी। आप सब लोग सिर्फ अपने एग्ज़ाम को अच्छे से फोकस करिए और अच्छे से तैयारी करिए। 2024 से पहले आपको कई पोस्ट जो पेंडिंग में रहे हैं उनके एग्ज़ाम देखने को मिलेंगे, नई वैकेंसीज़ के एग्ज़ाम होंगे, आप सबको पता है। तो इतने आप लोग अच्छे से प्रिपेयरिंग करिए अपनी कि आप पूरा एकदम अच्छे से तैयार करिए। 2024 से पहले आप सबको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाना चाहिए, ठीक है। तो सबको जिनके भी एग्ज़ाम अभी हो रहे हैं और इस एग्ज़ाम के लिए सबको बेस्ट ऑफ लक, सब लोग तैयारी करिए। आपको समय समय से वीडियो प्रोवाइड करे जाएंगे, लेकिन इसके सब्जेक्टिव वीडियो जो है आपको दो तीन दिन बाद से प्रोवाइड करे जाएंगे क्योंकि थोड़ा नेटवर्क का इशू है इस वजह से सिर्फ, ठीक है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। यदि आप सबकी कोई भी क्वेरी होगी तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो ठीक है, फिर हम मिलते हैं। जय हिंद।